किसान साथियों नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Indian farmer life में। साथियों आज हम बात करेंगे baingan ki kheti में कुछ समस्याएं देखने को मिलती हैं, जिससे किसान क्या होता है कि अक्सर का डर जाता है, जबकि डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये एक साधारण सी दिक्कत होती है जो कि आपकी इस वीडियो से हल हो जाएगी। साथियों मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये हमारा बैंगन का प्लांट लगा हुआ है और आप देख पा रहे हैं किस तरीके से ग्रोथ कर रहा है। बहुत लगभग ये हमारे बराबर पौधा हो गया है, ये आप देख रहे हैं, ये लगभग पाँच फीट के आसपास पौधा हमारा हो चुका है। अब इसमें दिक्कत क्या आ रही है मैं वो आपको दिखाना चाहता हूँ। दिक्कत साथियों यह आ रही है कि अब पौधे में फ्लावरिंग भी कम हो रही है और फलों की भी संख्या बहुत कम हो गई। अब दिक्कत ये है, आप ये देखिए किस तरीके से पत्तियां देखिए छोटी-छोटी अब निकलने लगी हैं और इसका कलर जो है वो भी काफ़ी अलग टाइप का दिखने लगा है, जैसे पीले कलर का पत्ता दिख रहा है और पत्तियां बिल्कुल वाइट फ्लाई के जैसे लग रहा है कि वाइट फ्लाई ने इनको अटैक किया है। साथियों इसमें दिक्कत अब यही है कि अब इनको pruning करने का समय आ गया है। साथियों इसको करना ये है, आप वीडियो पूरी अंत तक देखेंगे तभी आपके समझ में आएगा। जैसे हमारा ये पौधा है, अब इस पौधे में अच्छी ग्रोथ नहीं हो रही क्योंकि बहुत पौधा घना हो चुका है, बहुत सी शाखाएं हो चुकी हैं। अब इसमें हमको करना क्या है, आप ये देख रहे हैं ज़मीन से जो पौधे की रूट, मेन रूट है ये, अब ये देखिए कितना मोटा पौधा हो गया। साथियों इसमें हम अच्छी खासी फसल ले चुके हैं। अब इसमें हमको ये करना है, ज़मीन से लगभग छः इंच ऊपर, छः इंच मतलब ये लगभग ये हम यहाँ से यहाँ से इसको काट देंगे, यहाँ से काट देंगे, यहाँ से काट देंगे, ठीक है। ये सब पूरा पेड़ हम कलम कर सकते हैं और कलम करने के बाद हमारी फसल इससे भी अच्छी आएगी। तो साथियों हम इसको यहाँ से कलम करेंगे, उसके बाद आप देखेंगे जिस तरीके से ये आ, कोपले निकले हैं, नए कल्ले निकले हैं, इस तरीके के ये नए कल्ले निकलना चालू हो जाएंगे। साथियों ये लगभग आपको पंद्रह से बीस दिन तक आ, समय लग जाएगा नए कल्ले आने में, और एक महीने के बाद फिर आपकी फसल उसी तरीके से टूटने लगेगी। और जो ये पत्तियां मुरझानी सी और जली सी दिखाई पड़ रही हैं, ये आपकी समस्या भी ख़त्म हो जाएगी। और हाँ साथियों, ये करने के बाद आप एक फंगिसाइड बाविस्टीन का एक स्प्रे आप कर दीजिएगा, इससे फंगस की थोड़ी दिक्कत लगने का चांस रहता है, वो भी आपकी दिक्कत दूर हो जाएगी। साथियों वीडियो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताइए, और हाँ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट अवश्य करना। तब तक के लिए किसान भाइयों राम राम, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।